रिश्ता बनाने से ज़्यादा ज़रूरी है रिश्ते को निभाना। मैं ये लाइनें इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मेरा और मेरे भाई का रिश्ता इसी लाइनों पे डिपेंड करता है। हमारा रिश्ता काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा है। मैं अपने भाई के रिसेप्शन पार्टी पर आई हूँ और इस बात में मेरा भाई खरा उतरा है। मैंने इससे कभी ये बोला था, चाहे तुम्हारी जेब में एक पैसा हो या ना हो, लेकिन हमेशा साथ देते रहना, सुख दुख में साथ देते रहना। और मैं आज आपको सच्चाई बताऊँ तो ये मेरा मुँह बोला भाई है और आपको हकीकत बताती हूँ कि आज की इस मतलबी दुनिया में सिर्फ़ एक सच्चाई रह गई है तो एक भरोसा रह गया है। तो मैंने अपने भाई से यही बोला था, इस लड़के का नाम है सुमित। मैंने कि सुमित कभी भी चाहे तुम्हारे पास पैसा हो या ना हो, ये मत सोचना कि दीदी के पास जा रहा हूँ राखी बंधवाने तो दीदी क्या सोचेंगी, सिर्फ़ तुम समय पर आ जाना, मेरे लिए यही काफ़ी है। तो इस लड़के ने यही नियम बहुत अच्छे से अपनाया है। तो फ्रेंड्स, मेरी लैंग्वेज को माइंड मत करना, मैं कुछ ऐसे ही अपनी लैंग्वेज में बोलती हूँ। और रिसेप्शन पार्टी को खूब एंजॉय से एंजॉय कीजिए। तो करते हैं आज की वीडियो की शुरुआत। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और जल्द से जल्द बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलता रहे। और इस वीडियो में अभी जो आप पीछे देख रहे थे वो मेरी मम्मी थी और मेरे भाई के बच्चे थे। और रिश्तों को निभाना तो कोई अच्छे से जानता है, लेकिन कुछ ना कुछ यदि उनमें खटास आती है तो उस खटास को तुरंत हैंड टू हैंड ख़त्म कीजिए, क्योंकि जब रिश्तों में एक बार खटास आ जाती है तो वो बहुत लंबे समय तक चलती है, शायद वो कभी भर ख़त्म भी नहीं हो पाती। तो फ्रेंड्स, रिश्तों में खटास मत आने दीजिए क्योंकि ज़िंदगी बहुत छोटी है। और मैंने अभी रिसेप्शन पार्टी में यही कहा था कि मेरी मम्मी है तो ये मेरे भाई की बेटी है, इस समय जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, और ये मेरी मम्मी है। मम्मी को तो आपने मेरी वीडियो में कई बार देखा है और ये छोटी बहन का बेटा था। तो चलिए अब करते हैं आगे की बात। तो फ्रेंड्स, कल रात काफ़ी लेट हो गया था रिसेप्शन पार्टी में आने के बाद, और मेरी सुबह आँख खुली करीब सात बजे के आसपास। ये देखिए, सात बजे सूरज इतना ऊपर आ गया और बच्चों के स्कूल भेजने के बाद मैंने थोड़े से घर के मसाले उनको सुखाने का काम शुरू कर दिया, क्योंकि डेली रूटीन के काम कभी ख़त्म नहीं होते हैं। तो बच्चों को स्कूल भेज दिया, हस्बैंड को ऑफिस भी भेज दिया। कार्तिक आस्था सॉरी आस्था अपने कॉलेज चली गई है।
और ये रात की क्लिप फिर से बीच में आ गई है तो मैं रात में बताना भूल गई थी, ये मेरे भाई का बेटा है और जो लड़की अभी मेरे पास खड़ी थी वो मेरी बड़ी बहन की बेटी है। तो ये कहते हैं रिश्तों में बॉन्डिंग बहुत अच्छी बात होती है। अगर आपके रिश्तों में बॉन्डिंग बहुत अच्छी है तो रिश्ते हमेशा चलेंगे। अगर कोई उसमें गलत फहमी भी आ गई है तो वो गलत फहमी आप तुरंत हैंड टू हैंड उन्हें दूर कीजिए, क्योंकि दुनिया बैठी है ताक में कि आप कब अपने रिश्तों में लड़ाइयाँ करें। तो दुनिया दुनिया को मौके मत दीजिए, अपने रिश्तों में इतना विश्वास रखिए। और मैं जो स्क्रीन पे कुछ बोल रही हूँ, मैं ज़रूर सुनाती, पर पीछे म्यूजिक चल रहा था। इस बात के कारण मुझे अपनी आवाज़ को म्यूट करना पड़ा फ्रेंड्स। तो कभी कभी कुछ बातें हो जाती हैं जो करनी ही पड़ती हैं। तो इसी के साथ ही मैं अब आपको अपनी पूरी बात बताती हूँ, मैं अब तैयार होके कहाँ जा रही हूँ। तो ये बात है अगली सुबह की। कल तो मैंने एक रिसेप्शन पार्टी को अटेंड करा है, पर नेक्स्ट डे मैंने बच्चों को स्कूल भेजने के बाद मुझे एक सगाई में जाना पड़ा है। और हस्बैंड तो चले गए थे सुबह ही ऑफिस, लेकिन मैंने उनसे कहा था कि भाई आप मुझे रास्ते में मिलना, ताकि भाई जाना तो सभी जगह पड़ता है, ऐसी बात नहीं है कि आप किसी एक प्रोग्राम को छोड़ देंगे, नहीं, आपको थोड़ा थोड़ा समय हर रिश्तेदारी में देना ही चाहिए, क्योंकि भले ही आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, थोड़ा ही समय है, ये समय भी मायने रखता है। और घर के छोटे छोटे से कामों को निपटाते हुए मैं फटाफट से तैयार होके निकल जाती हूँ, क्योंकि हस्बैंड को मैंने बोल दिया था कि वहाँ पर मिलना और उन्हें छुट्टी नहीं मिल सकती थी, तो वे अपने ऑफिस टाइम में कह के कि भाई थोड़े से टाइम के लिए मैं बाहर जा रहा हूँ। इन्हीं छोटी छोटी बातों के साथ हमने आज का दिन ये इस तरीके से भाग गया। और मुझे टाइम से आना भी था, भाई इन्हें अपना ऑफिस अटेंड करना था, मुझे शाम को बच्चों के लिए खाना भी बनाना था, और जो मसाले मैं सुखाकर ऊपर गई थी उन मसालों को टाइम से भूनना भी था, क्योंकि सर्दियों का टाइम चल रहा है। तो ज़िंदगी में हर काम करना पड़ता है, ये नहीं है कि सिर्फ एक शादी में चले गए तो आज खाने की छुट्टी नहीं, नहीं, उसके साथ इतने सारे काम शुरू हो जाते हैं। भाई घर पे बच्चे हैं तो उनके लिए तो मुझे खाना बनाना ही था, तो खाना बनाने का तो काम अभी मैं बाद में दिखाऊंगी आपको, शायद ना दिखा पाऊँ क्योंकि मैं आज थक गई हूँ ज़्यादा। लेकिन ये जो मसाले मैं भून कर आपको दिखा रही हूँ, ये इसलिए दिखा रही हूँ, एक तो सर्दियों का टाइम है और सर्दियों में धूप भी बहुत हल्की होती है, तो यदि आपको घर के पिसे हुए मसाले ही चाहिए तो एक दिन की धूप लगाइए और जब आप इसे पीसने के लिए तैयार पीसने की तैयारी करें तो दो मिनट पहले आप इसे कढ़ाई में हल्का सा रोस्ट कर लीजिए। रोस्ट करने के कारण क्या होगा कि धनिए में जितनी भी नमी होगी वो सब बाहर हो जाएगी। इस तरीके से आप कपड़े से भी घुमा सकते हैं, चम्मच से भी घुमा सकते हैं, जैसे भी आपको ठीक लगे। बस हल्का सा ठंडा होने के बाद तुरंत ही आपको ये धनिया ग्राइंड करना है। तो मैं छलनी की हेल्प से इसको मिक्सी के जार में डाल रही हूँ क्योंकि धनिया बहुत ही फिसलना, फिसलता है मतलब हल्का सा भी स्लिप हो, हुआ और सारे में धनिया फैल जाएगा, फिर हाथ में नहीं समेटा जाएगा। तो मैंने चाय की छलनी का यूज़ करा है और इसको जल्दी से जल्दी मैं भी ग्राइंड करके आपको दिखाती हूँ। और आपके घर में इतने सारे बर्तन होते हैं, वो कहीं ना कहीं यूज़ हो ही जाते हैं। जैसे कि अब देखिए, धनिए को मिक्सी के जार में डालने के लिए मैंने चाय की छलनी का यूज़ कर लिया है। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही छोटे छोटे सी बातें होती हैं। यदि आप इन्हीं बातों को ध्यान में रखेंगे और अच्छे से वही शेयर करेंगे तो क्या पता किसी और का भी थोड़ा सा फ़ायदा हो जाए, वो भी सीख जाए भी चाय की छलनी से सिर्फ़ चाय नहीं पाई जाती है, कुछ और भी काम हो जाते हैं। तो अगर ये बात आपको ठीक लग रही है फ्रेंड्स, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और धनिया पिस चुका है, ये देखिए कितना अच्छे से बारीक धनिया पिस रहा है। चाहे तो आप मोटा दरदरा रख लीजिए, चाहे आप इसे बारीक कर लीजिए। तो मैं अभी इसे एक बार और मिक्सी में चलाऊँगी। अच्छी बात यह है कि धनिया में बिल्कुल भी नमी नहीं है। यदि नमी होती तो कहीं ना कहीं हमारी मिक्सी पे लोड पड़ता, पीस तो देती। भाई जब लिक्विड मसाले को मिक्सी पीस देती है तो धनिए को भी पीस देती, लेकिन उसमें इतनी अच्छी स्मेल नहीं उठती। और जब हमने इसको हल्का सा रोस्ट किया है तो इसमें से बहुत अच्छी स्मेल भी आ रही है। और ये धनिया मैं अभी एक कट उसमें कंटेनर में भर कर रख दूँगी ताकि कम से कम 20 दिन तो आराम से निकल सकें और 20 दिन बाद मैं फिर से यही प्रोसीजर करूँगी। तो मैंने अभी सारा धनिया नहीं पीसा था, जितने धनिए की ज़रूरत थी मैं पूरे महीने का धनिया नहीं पीसती हूँ क्योंकि फ्रेंड्स परिवार छोटा होता है और ये 20 दिन नहीं, ये काफ़ी दिन चल जाता है धनिया। भाई पूरे लगातार वीक में सात दिन होते हैं तो सातों दिन तो कभी-कभी सब्जी नहीं बनती है, पाँच ही दिन बन पाती है। कभी बाहर का हो गया, कभी आज बच्चों का मन नहीं हुआ, तो ज़्यादा लंबे समय तक मसाले भी नहीं रखने चाहिए। आप उतने ही मसालों को बनाइए या पीसिए अपने घर में जितनी आपको ज़रूरत है। तो मैं 20 दिन के हिसाब से ही मसाले पीसती हूँ और इसी तरीके से मैं अपने घर में अभी मिर्ची को भी पीसूँगी। मिर्ची को पीसते हुए मैं उसे भी रोस्ट करूँगी, लेकिन मिर्ची को जब आप इस तरीके से रोस्ट करेंगे फ्रेंड्स तो थोड़ा सा ध्यान देना क्योंकि मिर्ची से धसक ज़रूर उठती है।
और अपने कंटेनर्स में जब मिर्ची को भरें तो चम्मच का ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि हाथों में लग गई और मिर्ची का असर काफ़ी लंबे समय तक रहता है। या तो फिर आपको आटा गूँथ कर मिर्ची का असर कम होगा या तेल लगाना पड़ेगा, साबुन से अच्छी तरीके से वॉश कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, ये मसालों वाली बातें अब छोड़ते हैं, थोड़ी सी कुछ इंटरेस्टिंग बातें करते हैं। शादियों का सीज़न तो चल ही रहा है और शाम को गीतों का प्रोग्राम भी होता है। भाई यदि आज सगाई है तो आज शाम को गीत भी गाए जाएँगे, तो उन्हीं गीतों को याद कर रही थी मैं, ऐसे ही गुनगुना रही थी तो याद आया, बन्ना बुलाए बन्नी को तू सारा रात चली आना, कहो तो इक्का भेजूं, कहो तो रिक्शा भेजूं, कहो तो भेज दूं मैं गाड़ी, तू सारा रात चली आना। इस तरीके से छोटी छोटी सी लाइनें हैं। और एक और लाइन याद आई है इसी में, कहो तो सूट भेजूं, कहो तो मैक्सी भेजूं, कहो तो भेज दूं मैं साड़ी, तू सारा रात चली आना। तो फ्रेंड्स, ये जो शादियों का सीज़न होता है बहुत ही एंजॉय वाला सीज़न होता है। भाई अब आपकी पुरानी यादें ताज़ा हो जाती हैं, इतने सारे हँसी मजाक हो जाते हैं। तो इसी हँसी मजाक के बीच में फ्रेंड्स अपने बच्चों की पढ़ाई को डिस्टर्ब मत होने देना, क्योंकि इसी शादियों के सीज़न में बच्चों के एग्ज़ाम भी चल रहे हैं। मैंने अभी कुछ देर पहले ही आपसे ये बात कही थी कि हर चीज़ को समय देना होता है। तो रोज़ रोज़ तो अगर मैं ये अपने हस्बैंड से कहूँ कि आप छुट्टी ले लीजिए, आज यहाँ पे शादी है, कल को वहाँ पे रिसेप्शन है, तो ऐसा नहीं हो सकता फ्रेंड्स। या बच्चों से रोज़ कहूँ कि आज बच्चों आज स्कूल मत जाना, आज वहाँ पर जाना है, तो ये बात भी इम्पॉसिबल है। भाई बच्चों की पढ़ाई से बड़ी तो कोई भी चीज़ नहीं है आपकी लाइफ में। तो कुछ काम आपको अकेले ही करने होते हैं, जैसे कि आज सगाई वाला प्रोग्राम मैं और मेरे हस्बैंड ने अकेले ही अटेंड किया, बच्चे स्कूल में थे। और उसके बाद अभी ये मसाले पीसने के बाद मैं भी गीतों में चली जाऊंगी बच्चों को खाना बनाने के बाद। लेकिन मैं गीतों में जाऊंगी तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अपने पढ़ा बच्चों की पढ़ाई को डिस्टर्ब करूंगी, नहीं, उन्हें प्रॉपर उनका खाना देकर, दूध देकर, शाम रात में जैसे बच्चे पढ़ते हैं भाई उन्हें दूध की बहुत ज़रूरत होती है, और कम से कम उन्हें मैं नौ बजे तक बिस्तर पे पहुंचा दूंगी ताकि भाई सुबह को उठने में उन्हें दिक्कत ना हो। सर्दियों की जो रातें होती हैं फ्रेंड्स थोड़ी सी लंबी होती हैं, और बच्चों को जब आप सुबह को खुद उठाएंगे, यदि आप उठाएंगे तो उन्हें ज़्यादा नींद आती है। ये एक प्रैक्टिकल वाली बात है, बिल्कुल हकीकत है। और जब बच्चे आपके खुद पर खुद उठने लगते हैं तो उनको बिल्कुल नींद नहीं आती है। ये बात आप चाहे नोटिस कर लेना।
यदि आपके घर में बच्चे छोटे हैं और बच्चों को जब आप उठाते हैं, मम्मी अभी दो मिनट और सोने दीजिए, और यही बात जब बच्चे अपने आप उनकी आँख खुलती हैं तो वो बिल्कुल सही से पढ़ेंगे, अपने आप फ्रेश भी हो जाएँगे, कोई आपको समस्या नहीं होगी। तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि टाइम से इन बच्चों की नींद पूरी हो सके और रात के नौ बजे आप अपने बच्चों को बिस्तर पे ज़रूर भेज दीजिए। यदि आपके बच्चे स्टडी कर रहे हैं तो फ्रेंड्स आपको टीवी को अवॉइड करना पड़ेगा। मेरे घर में सही बता दूँ, आज आपको रियलिटी बताती हूँ, मेरे घर में बस एक छोटा सा टीवी है, सिर्फ वो भी मेरे हस्बैंड न्यूज़ सुनते हैं, वरना अभी तक सिर्फ हमने अपने बच्चों की पढ़ाई के कारण ही नहीं लिया है। ले, लेने वाली कोई बात नहीं है, सिर्फ ये कि भाई अपनी दस इच्छाएँ रोकनी पड़ती हैं बच्चों की स्टडी के लिए, वरना आज की दुनिया में किसी को किसी चीज़ की कमी नहीं है। दूसरी बात मैं इसी बात के लिए ये कहती हूँ, यदि आप दो बातें झुक जाते हैं, दो बातों में झुक जाते हो, दो बातों में अपनी इच्छाओं को थोड़ा सा कंट्रोल कर लेते हो, तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए फ़ायदा ही करते हैं। यदि आप अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल करते हैं, भाई मैंने अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल किया कि मुझे अभी टीवी की ज़रूरत नहीं है, तो इसमें फ़ायदा यही हुआ कि मेरे बच्चे भी अभी पढ़ाई के टाइम में भाई उन्हें ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो। ऐसी बात नहीं है कि वे बच्चों को नॉलेज नहीं है टीवी की या वो फ़ोन के आसपास नहीं है, फ़ोन की नॉलेज भी होना बहुत ज़रूरी है। भाई आज के टेक्नोलॉजी के टाइम में यदि बच्चों को ये नहीं पता कि टीवी का रिमोट क्या होता है या टीवी में कौन-कौन से फंक्शन होते हैं, तो वो स्टडी भी फिर बेकार होती है। हर चीज़ की बिल्कुल बराबर ज़रूरत होती है। मैंने शायद इस वीडियो में स्टार्टिंग में कही थी, हर रिश्तेदारी में थोड़ा-थोड़ा समय देना होता है, तो वही बात यहाँ पर फिर से लागू हुई है। बच्चों को हर चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए, थोड़ी-थोड़ी हर चीज़ की नॉलेज दीजिए, लेकिन सही से उन्हें गाइड भी कीजिए। भाई यदि स्टडी के टाइम में बच्चे ज़्यादा फ़ोन के पास जाएँगे, टीवी के पास जाएँगे, तो उनकी सारी स्टडी बेकार हो जाएगी। अभी स्टडी का टाइम है, जब टीवी देखने का टाइम आएगा तो वो टीवी देखेंगे, जब उन्हें फ़ोन देखने का टाइम आएगा या कहीं पे सक्सेस हो जाएँगे भगवान ने चाहा तो, तो उनकी मर्जी है। लेकिन पढ़ाई के समय थोड़ा सा आपको अपनी इच्छाओं पे भी कंट्रोल करना पड़ता है फ्रेंड्स, जब भी आप अपने बच्चों के लिए कुछ कर सकते हैं। तो इन्हीं सब बातों को यहाँ पे रोकते हुए देखिए मसाले दोनों पिस चुके हैं, धनिया भी पिस गया है और मिर्ची भी। सर्दी के मौसम में इस तरीके से मैंने धनिया और मिर्ची बिल्कुल घर में बिल्कुल अच्छे से पीसा है सर्दियों के मौसम में। तो फ्रेंड्स अब बिल्कुल टेंशन मत लेना कि कैसे धनिया पीसा जाए सर्दियों के मौसम में या मिर्ची की धूप नहीं निकल रही है, बस हल्का सा रोस्ट करना आपको।
और इसको तुरंत ठंडा होने पे आपको पीस देना है, इसको रखना नहीं, क्योंकि सर्दियों में नमी बहुत जल्दी आ ही जाती है। और इन्हीं सब बातों के साथ अब मैं अपनी वीडियो का लास्ट कर रही हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और मैं भी थकी हुई हूँ शाम का। शाम, बस शाम का क्या, बस अब रात में बस खाना बनाना है और खाने में आज कुछ नहीं ज़्यादा है, बस सुबह की सब्ज़ी रखी थी और बस मुझे रोटी सेकनी है, बच्चों को दूध बना कर दे दूँगी अभी। और दूध तो बहुत ज़रूरी है, देखिए सर्दियों का टाइम चल रहा है तो दूध तो ज़रूर बनता है। बस बच्चों का खाना देने के बाद वीडियो का लास्ट, यदि अभी तक आपने मेरी वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ सबसे पहले तो वीडियो को तसल्ली से देखिए और एक एक बात को सोचिए कि मैंने क्या बात कही है। और यदि वीडियो में इतनी सी भी बात आपको अच्छी लग रही है, एक पल के लिए भी आपके दिल को टच किया है मेरी बातों ने, तो फ्रेंड्स लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो इसी के साथ बाय बाय।